इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। निजरल दो प्रतिशत सोल्यूशन दवाओं के एक समूह से संबंधित है, जिसे एंटी फंगल कहा जाता है। इसका उप्योग तवचा के फंगल संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है। ये हैथलीट, फोट, थर्ष और दाद जैसे संक्रमन का कारण बनने वाले कवक को मार कर काम करता है। निजरल दो प्रतिशत सोल्यूशन का इस्तेमाल आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में किया जाना चाहिए। अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए इस औशधी का प्रयोग नियमित रूप से करना चाहिए। अपनी आवश द्वारा कहे गए समय से अधिक समय तक दवा का उप्योग न करें। और यदि दो से चार सप्ताह के उप्चार के बाद भी आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है। तो उसे बताएं। यदि आपके पास एथलीट फुट है तो अपने मोजे या चड़ी अच्छी तरह चीलने या त्वचा का फफोला शामिल है। कभी-कभी ये आपके बालों के पतले होने का कारण बन सकता है। ये आम तोर पर गंभीर नहीं होते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको गंभीर अलजी की प्रतिक्रिया हो सकती है तो आपको अपने डॉक्टर से संप संपर्क से बचें। सीधे संपर्क के मामले में अपनी आँखों को पानी से धोएं और ततकाल चिकित सा सहायता लें। यह संभावना नहीं है कि आपके द्वारा मूह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित लेकिन इसका उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपने हाल ही में एक अन्य दवा का उप्योग किया है जिसमें स्टेरोइड होता है या किसी अन्य एंटिफंगल दवा से अलजी की प्रतिक्रिया होती है। गर्भावती या स्तनपान कराने वाली म लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद